हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 13.1 का क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं क्या है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार पूछ लिया जाता है। यहाँ पे हमें लिमिट दे रखी है x approaches to pi by two और फंक्शन जो दे रखा है हमारा tan two x by x minus pi by two, इसको हमने इवेल्युएट करना है यूजिंग द लिमिट्स. तो यहाँ पे क्या करें, सबसे पहले बात देखते हैं हम, क्या हमारा फंक्शन जीरो बाई जीरो फॉर्म में तो नहीं है। अगर नहीं होगा तो डायरेक्ट आंसर निकल जाएगा हमारा, बट एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा ना, बहुत ही नेग्लिजिबल चांस है हमारा जीरो बाय जीरो फॉर्म में वो ना हो। जीरो बाय जीरो फॉर्म का ही क्वेश्चन मिलेगा, क्योंकि उसके अंदर थोड़ी सिंप्लीफिकेशन करनी पड़ेगी, देन आपको आंसर फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखते हैं हमारा क्या बनता है। लिमिट एक्स अप्रोचेस टू क्या दे रखी है हमारी पाई बाय टू, और जो फंक्शन दे रखा है हमारा क्या है टेन टू एक्स अपॉन में एक्स माइनस पाई बाय टू। अब यहाँ पे एक्स की value pi by two put करके देखो, यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास टेन पाई, एक्स की जगह पाई बाय टू पुट करेंगे, टू से टू कैंसिल, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा टेन पाई अपॉन में नीचे क्या आ जाएगा pi by two minus pi by two क्या हो जाएगा जीरो, और टेन पाई की वैल्यू भी जीरो बाई जीरो आ गया यहाँ पे, तो तो जीरो बाई जीरो आ गया। तो क्या करना पड़ेगा मुझे, इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। अब यहाँ पे ध्यान से देखो एक चीज भाई, न्यूमरेटर में तो हम क्या करेंगे, कुछ ना कुछ छेड़छाड़ करके इसके साथ टेन टू एक्स के फॉर्मूले वगैरह पुट करके कुछ कर सकते हैं। डिनोमिनेटर में हमारे पास कुछ भी ऐसा नहीं है कि हम इसको चेंज कर सके, इसके साथ क्या करेंगे, कुछ नहीं कर सकते, हम नहीं कर सकते। ऐसे क्वेश्चन में हमें क्या करना है, जो भी हमारा ये वैल्यू है ना जिसके अंदर हम कुछ चेंजेस नहीं कर सकते, उसको कुछ आप एज्यूम कर लो। x minus pi by two को आप मान लो y, late. समझ में आ गई बात, किन क्वेश्चंस में करना है ऐसा, ये ध्यान रखना है, रट्टा मत मारना कि ये क्वेश्चन आ गया तो हम इसको y मान लेंगे। अब यहां पे कुछ भी चेंज नहीं कर सकते हम, तो यहां पे इसीलिए मैंने x minus pi by two को y मानना है। अब यहां पे अगर मैं x की बात करूं तो x की वैल्यू क्या हो गई यहां पे y plus pi by two. ये चीज ध्यान रखना, अब जो मैं चेंजेस कर रहा हूं ध्यान से सुनना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्यों है। x की वैल्यू क्या आ गई y plus pi by two, जो भी हमारा फंक्शन है उसके अंदर x की जगह हमें ये वैल्यू पुट करनी है। एक बात क्लियर। दूसरी चीज यहां पे देखो x का फंक्शन था, लिमिट किसकी थी x की। अब यहां पे y की वैल्यू आ जाएगी तो लिमिट किसकी होनी चाहिए y की। तो हमें क्या करना है, इसकी लिमिट को हमें y की फॉर्म में चेंज करना है। तो y की लिमिट चेक चेक कर लेते हैं यहां पे क्या बनती है हमारी। देखो x की वैल्यू क्या है approaches to pi by two, तो y की वैल्यू क्या निकलेगी, x की वैल्यू अगर पाई बाई टू पुट करेंगे तो यहां पे pi by two minus pi by two is equal to y, तो y अप्रोचेस टू क्या हो जाएगा हमारा जीरो। तो ये लिमिट बन गई। ध्यान से समझ लो कैसे लिमिट बनेगी, जो भी वैल्यू हो हमारी लिमिट की उसको इसके अंदर पुट कर लो। Y की लिमिट आ गई, x की वैल्यू आ गई, अब इनको पुट कर दो, बड़ा सिंपल क्वेश्चन हो जाएगा और इजीली आप कर दोगे। देखो ध्यान से, सबसे पहले ध्यान दो, लिमिट y अप्रोचेस टू क्या हो जाएगी अब जीरो। ऊपर फंक्शन क्या था हमारा टेन टू एक्स, तो tan of twice of x की जगह क्या पुट करेंगे y plus pi by two.
डिनोमिनेटर में आ जाओ, x की जगह क्या आएगा, y plus pi by two और माइनस में पाई बाय टू। समझ में आ गया क्वेश्चन? ये चीज बनानी आ गई होगी, लिमिट बनानी आ गई, x की वैल्यू निकालनी आ गई, कोई डिफिकल्ट काम नहीं है, बस सिंपल था, थोड़ी सी कंफ्यूजन यहाँ हो सकती है, एक बार दोबारा बता देता हूं। X minus pi by two को हमने y पुट किया है, हमने क्या किया, यहां से x की वैल्यू निकाल ली, क्योंकि x की वैल्यू हमें अपने फंक्शन के अंदर पुट करनी है, ये निकल गई, सिंपल था। अब हमें y की लिमिट चाहिए, x की वैल्यू कहां तक जा रही है हमारी, near by pi by two है, तो x की जगह हम पाई बाई टू पुट कर देंगे, तो pi by two minus pi by two क्या हो गया, जीरो, तो y की वैल्यू कहां तक जा रही है हमारी, जीरो तक। समझ में आ गई होगी बात, अब अब कुछ भी कंफ्यूजन नहीं होगा। अब इसको देखो सिंप्लीफाई करने का तरीका, यहां पे सबसे पहले क्लियरली मुझे नजर आ रहा है, यहां पे मुझे एलसीएम लेना पड़ेगा न्यूमरेटर के अंदर, तो ले लेते हैं भाई LCM. Limit y approaches to zero tangent of twice into में डिनोमिनेटर में क्या आ गया, यहाँ पे एलसीएम जो आ गया टू, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा पाई प्लस टू वाई। मैंने थोड़ा घुमा के लिख दिया, टू वाई प्लस वाई आना था, मैंने उसको पाई प्लस टू वाई लिख दिया, कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। नीचे आ जाओ, क्या आ गया, पाई बाई टू से pi by two cancel, denominator में बच गया वाई। यहां पे आओ, नेक्स्ट स्टेप क्या आएगा, limit y approaches to zero, two से टू कैंसिल, तो यहां पे क्या बच गया मेरा, tangent of pi plus two y upon में वाई। क्लियर। अब देखो पाई प्लस टू वाई कौन से क्वाड्रेंट में है, थर्ड क्वाड्रेंट में। थर्ड में टेंजेंट क्या होता है हमारा, पॉजिटिव होता है, और पाई पे हमारा ये जो ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शन है चेंज नहीं होता, क्लास टेंथ में सीखा था, अब यहाँ पे दोबारा मैं नहीं बताऊंगा, बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा, limit y approaches to zero tan pi plus two y. देखो इस तरीके से ये जीरो होता है, ये पाई बाई टू होता है, ये हमारा पाई होता है, पाई में कुछ ऐड करेंगे तो थर्ड क्वाड्रेंट में आ गया, और थर्ड में टेंजेंट क्या होता है, positive. After school to college, to मतलब टेन और कोट यहां पे पॉजिटिव होते हैं। तो यहां पे क्या बन गया मेरा ये tangent of two y upon में वाई। अब ध्यान से सोचो, एक हमारे पास क्या होता है, लिमिट y अगर approaches to O, x approaches to zero हो तो टेन एक्स बाई एक्स किसके इक्वल होता है हमारा, tan x by x one के इक्वल होता है। तो क्या मैं इसको उसी फॉर्म में नहीं बना सकता? कैसे बनाऊंगा, यहाँ पे टू वाई है तो यहाँ भी टू वाई चाहिए, टू से इसको डिवाइड कर दिया, टू से मल्टीप्लाई कर दिया, कोई फर्क नहीं पड़ा। लिमिट में भी क्या चाहिए हमें, यहाँ पे टू वाई बनाया है तो लिमिट भी टू वाई चाहिए, दोनों तरफ टू से multiply, two y approaches to zero ही रहेगा क्योंकि जीरो इंटू टू जीरो। अब ये फंक्शन जो हो गया ये सारा क्या बन गया हमारा वन, क्योंकि साइड में हमने लिख रखा है ये tan x by x is equal to one होता है। इसका यूज करते हुए हमारा क्या आ गया, ये सारा वन हो गया, वन इंटू टू, तो ये किसके इक्वल आ गया हमारा टू वन जा two, two is the answer. Simple था क्वेश्चन, समझ में आ गया होगा। कोई डाउट लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching this video, thanks.